अगर हम मल्टीप्लिकेशन की बात करें तो मैंने भी यूट्यूब पर आपको बहुत सारी मल्टीप्लाई करने के शॉर्ट ट्रिक सिखा रखी हैं, लेकिन जब बात divide की आती है यानी भाग करने की, तो अच्छे अच्छे लोग भाग खड़े होते हैं। लेकिन टेंशन नहीं लो, मैं कहीं नहीं भाग रहा, यहीं खड़ा हूं आपके सामने और आपको divide की एक ऐसी जबरदस्त ट्रिक देने आया हूं जो कि आप ऐसे बड़े बड़े नंबर्स पर लगा के चुटकियों में इनका आंसर आप देख कर ला सकते हैं, चाहे नंबर पॉइंट में हो, चाहे शेष आए, चाहे पूरा पूरा कटे, बड़े से बड़े नंबर की divide आप करेंगे सिर्फ दो ही स्टेप्स को फॉलो करके। जी हाँ, बिलीव नहीं हो रहा हो तो ये पूरी वीडियो एंड तक देख लेना, आपकी आंखों के सामने सब कुछ करके दिखाऊंगा। आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। स्वागत है आप सभी का आपके फेवरेट चैनल Dear Sir में। तो आइए शुरू करते हैं डायरेक्ट ही शॉर्ट ट्रिक के कॉन्सेप्ट के साथ, बिकॉज आप सब जानते हैं कि कॉन्सेप्ट इज पावर। यहां पर देखिए एक नंबर है ऊपर बड़ा और उसको आपको 73 यानी 73 से divide करना है। अब ऐसे सवाल आपके सीयूईटी में आ सकते हैं, आपके सिंप्लीफिकेशन के आ सकते हैं, SSC हो गया, आपका सीटेट हो गया, आपका केवीएस हो गया, आपका डी ट्रिपल एस बी हो गया, या कोई और सा भी एग्जाम हो सकता है जहां पर ऐसे आपको सॉल्व करना पड़ सकता है। कैसे किसी भी बड़े नंबर को divide कर सकते हैं किसी भी बड़े नंबर से, मैं आपको सिखाता हूं। बहुत ध्यान से मेरी स्टेप्स को आप देखिएगा। सबसे पहले इसको लिखने का तरीका, आपको इसको लिखना कैसे कि जो 73 है आपको इसको 73 इस तरह से लिखना है, 7 की पावर 3। ये जो 3 साथ में था मैंने इसको ऊपर लिख दिया पावर बना के, और क्या करना है बाकी का जो नंबर है उसको आप एज इट इज लिख देंगे 3 9 1 2 8। तो ये आपने मेरे साथ सीख लिया लिखने का तरीका। अब देखिए अगली बात, यहां पर मैंने एक डिजिट को, एक अंक को ऊपर पावर बना दिया, इस वजह से मैं राइट हैंड साइड से अपने नंबर में एक अंक छोड़कर एक लाइन इस तरह से ड्रॉ कर दूंगा। ये आपको कर लेना है। हो सकता है कुछ रिमाइंडर बचे, हो सकता है कुछ पॉइंट में आंसर आए, इस वजह से हम ये चीज लिख रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि अगर ऊपर लेट सपोज दो नंबर अगर मैं ऐसे पावर बनाता तो फिर मैं क्या करता, फिर मैं दो अंकों के बाद ऐसे लाइन बनाता। इसका मतलब क्या है, क्या मैं तीन अंकों वाले नंबर से भी divide कर सकता हूं? जी हाँ, सेम ट्रिक को यूज करते हुए आप बड़े नंबर से भी divide कर सकते हैं। तो देर किस बात की है, ट्रिक देखते रहिए मेरे साथ। देखिए स्टेप नंबर वन क्या करना है, वही करना है जो आप बचपन से करते आ रहे हो, divide करना है सिंपल। अब हम तिहत्तर का पहाड़ा ना पढ़ के सिर्फ सेवन का, सात का पहाड़ा पढ़ेंगे। तो यहाँ पर नंबर है उनतालीस, सात का पहाड़ा पढ़ेंगे, सात पंजे पैंतीस होता है। तो हमने सात का पहाड़ा पांच बार पढ़ा, सात पंजे पैंतीस हो गए। उनतालीस में से पैंतीस माइनस करेंगे, चार आपका बचेगा, वो चार फिर हम आगे दे देंगे, तो वो चार हमने यहाँ पर इस एक को दे दिया, तो ये एक और चार मिलके बन गया आपका 41, इकतालीस। अब क्या करना है, स्टेप टू ध्यान दीजिए, फिर से हम पहाड़ा ही पढ़ेंगे, अब यही स्टेप रिपीट करेंगे, बट उससे पहले एक काम ये करेंगे। स्टेप टू क्या है हमारी, जो नीचे हमारा क्वोशेंट आएगा उसकी मल्टीप्लाई इस छोटे वाले नंबर से करके इसमें से हम माइनस करेंगे। ऐसा हम क्यों कर रहे हैं, इसका रीजन ये है कि हमने डिवाइड करनी थी तिहत्तर से, लेकिन हमने डिवाइड करी है सात से, तो कुछ ना कुछ एरर क्रिएट हो गया होगा। वो एरर खत्म करने के लिए हम क्या करेंगे, जो भी नीचे क्वोशेंट आएगा उसकी मल्टीप्लाई छोटे नंबर से करके अपने इस नंबर में से माइनस करेंगे, फिर हम पहाड़ा पढ़ेंगे, वो स्टेप रिपीट करेंगे। तो यहाँ पर पाँच तिया पंद्रह होते हैं, जब मैं इकतालीस में से पंद्रह माइनस करूंगा जो कि आएगा छब्बीस। अब मैं सात का पहाड़ा छब्बीस में पढ़ूंगा, इकतालीस में नहीं पढ़ूंगा। यही दो स्टेप्स हैं, इनको रिपीट करते चलिए, आपका आंसर आगे बढ़ता चला जाएगा। देखिए अब 26 में पहाड़ा पढ़ना है सात का, तो सात तिया इक्कीस होते हैं, तो मैंने तीन बार पहाड़ा पढ़ा, सात तिया इक्कीस होते हैं, 26 में से 21 माइनस करा कितने बचेंगे, पाँच बचेंगे। वो पाँच मैं आगे दे दूंगा, किसको दे दूंगा, इस दो को दे दूंगा, तो ये आपका बन जाएगा बावन, फिफ्टी टू हो जाएगा। यहाँ पर आप इधर से माइंड में लिख सकते हैं, ये आपको माइंड में करना है, इसीलिए मैंने यहाँ पर ये पूरा ब्रेन बना रखा है आपके लिए। बावन बचे, अब क्या करना है, इसकी और इसकी मल्टीप्लाई, तो तीन तिया आपके नौ होते हैं, नौ इसमें से आप माइनस करेंगे तो आपका 43 बचेगा। 43 में पहाड़ा पढ़ना है, जो एरर बनता वो हमने खत्म कर दिया। अब इसमें तिरालीस में पहाड़ा पढ़ेंगे तो सात छिंग बयालीस होते हैं, तो सेवन का पहाड़ा मैंने पढ़ा, सात छिंग बयालीस होते हैं, 43 में से 42 माइनस करूंगा, एक बचेगा और वो एक मैं आगे दे दूंगा इस 18 को, तो ये मेरा 18 बन जाएगा, 18 यहाँ पर। फिर हम क्या करेंगे, वही स्टेप रिपीट करेंगे, नीचे जो हमारे पास क्वोशेंट आया है उसकी मल्टीप्लाई, तो छः तीन अट्ठारह होते हैं, जब 18 में से 18 माइनस करें तो कुछ भी नहीं बचा, जीरो। इसका मतलब कुछ नहीं करना, सवाल हो गया, डिवाइड हो गई। जी हाँ, इसकी डिवाइड अगर आप उनतालीस हज़ार एक सौ अट्ठाईस को तिहत्तर से डिवाइड करेंगे तो 536 आंसर आएगा। और ये डिवाइड आपने करी है, वो बिलीव ना हो तो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ कैलकुलेटर पर चेक करके, उनतालीस हज़ार एक सौ अट्ठाईस डिवाइडेड बाय कितना, 73, तो 536 आपका आंसर आ जाएगा। ये तो टाइम लिया मैंने आपको समझाने में, अभी देखिए अगला सवाल में और बड़े डिजिट का लूंगा, वो कितनी जल्दी आंसर आएगा, आपकी आंखों के सामने सब कुछ है। अब ट्रिक आपने सीख ली, अब देखिए कितने रैपिडली आंसर आएगा, आपको आपकी आंखों पे यकीन नहीं होगा। ध्यान से देखिए, इस बड़े नंबर को 128 से डिवाइड करना है, बिल्कुल होगा। 128 को मैंने 12 की पावर 8 लिखा, बाकी का सारा नंबर सेम है। क्या करेंगे, 12 का पहाड़ा पढ़ेंगे, 17 में एक ही बार पढ़ा जाएगा, 12 एकम 12, मैंने पढ़ दिया ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, बारह एकम बारह, सत्रह में से 12 गए, 5 बचेंगे, वो 5 हम अगले नंबर को दे देंगे। यहाँ पर है 1, तो 5 और 1 मिलके आपके हो जाएंगे इक्यावन। ये है हमारा नया डिविडेंड। लेकिन अब हमें क्या करना है, स्टेप नंबर 2 फॉलो करनी है, जो कि होती है कोशेंट और छोटे नंबर की मल्टीप्लाई हमारे डिविडेंड में से माइनस। तो आठ एकम आठ, तो आप इक्यावन में से आठ माइनस कर दो, आपका बचेगा 43। आपको अब नया डिविडेंड है 43, इसमें पढ़ना है 12 का पहाड़ा, तो बारह चौक अड़तालीस ज्यादा हो जाएगा, बारह तिया छत्तीस हम पढ़ेंगे। तो यहां पर मैंने पढ़ा बारह तिया छत्तीस, तो जब हम 43 में से छत्तीस माइनस करेंगे आपका 7 बचेगा, वो 7 फिर हम अगले नंबर को दे देंगे। अगला है आपका 5, तो 7 और 5 मिलके आपके कितने हो जाएंगे, 75 हो जाएगा। तो यहां पर 75 हो गया आपका नया डिविडेंड। लेकिन फिर स्टेप 2 फॉलो करो, क्या है, तीन अट्ठे चौबीस, हमें क्वोशेंट और इस नंबर की मल्टीप्लाई माइनस करनी होती है, तो तीन अट्ठे चौबीस माइनस करेंगे इसके अंदर से, यहाँ पर फटाफट से कर लो आप, यहाँ पे कितना बचेगा आपका, 1 बचेगा, यहाँ पर आपका 5 बचेगा।
इक्यावन आपका आ गया। फिर से बारह का पहाड़ा पढ़िए तो बारह कितने पढ़ेंगे आप, बारह चौक अड़तालीस, ठीक है, बारह चौक अड़तालीस यहाँ पर आपका आ जाएगा। तो यहाँ पर मैंने पढ़ा बारह चौक अड़तालीस। अब इसमें से आप अड़तालीस माइनस करेंगे कितना बचेगा, तीन ही तो बचेगा, वो तीन आप आगे इसको दे देंगे तो ये आपका बन जाएगा बत्तीस। यहाँ पर ये थर्टी टू आ गया नया डिविडेंड। इसमें से फिर स्टेप टू फॉलो करो जो कि आपका आठ चौक बत्तीस, तो जब मैं बत्तीस में से बत्तीस माइनस करूंगा तो जीरो खत्म, सवाल हो गई डिवाइड। जी हाँ, इसको सत्रह हजार एक सौ बावन को एक सौ अट्ठाईस से डिवाइड करने पे एक सौ चौंतीस आएगा। और बिलीव ना हो तो मैं क्या कह रहा हूँ, वीडियो पॉज कर लीजिए, फटाफट से कैलकुलेटर निकाल लीजिए और आप अपना आंसर जो है वो हाथों हाथ यहाँ पर चेक कर लीजिए, आपका आंसर जो है वो बिल्कुल ठीक होगा। अब बिलीव ना आए तो खुद से भी ये चीज़ आप ट्राई कर सकते हैं, ये ट्रिक आपके हर एक नंबर पे काम करेगी। तो अगर आप वीडियो में यहाँ तक आ गए हैं तो मैं आपको बधाई देना चाहूँगा, क्योंकि अब आप सीखेंगे कुछ ऐसी चीज़ें जो जिन्होंने वीडियो छोड़ दी होगी वो नहीं सीख पाएंगे, इसीलिए आप स्पेशल हो जाएंगे। तो ध्यान से देखिए, अब इस सवाल के थ्रू मैं आपको तीन नई चीज़ें सिखाने जा रहा हूं। एक तो अगर पॉइंट में आपको डिवाइड करनी पड़े तो कैसे करोगे, अगर कुछ रिमाइंडर यानी शेष बच जाए तो कैसे करोगे, और एक नई चीज़ जो इन सवालों के अंदर सोचना पड़ती है। तो आइए बताता हूं वन बाय वन। तो क्वेश्चन को सॉल्व करना आपको आ गया है, दो ही स्टेप्स हमें फॉलो करनी होती है, तो आइए करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये सेवेंटी सिक्स था, सिक्स ऊपर करके लिख दिया, सात का पहाड़ा में पढ़ूंगा, साठ यहाँ पर मुझे दिख रहा है तो सात अट्ठे छप्पन होते हैं। तो यहाँ पर मैंने सात का पहाड़ा पढ़ा, सात अट्ठे छप्पन आठ बार। अब यहाँ पर साठ में से सिक्सटी में से जब मैं फिफ्टी सिक्स माइनस करूंगा तो मेरा फोर बचेगा, वो फोर मैं आगे इस वन को दे दूंगा तो फोर और वन मिलके फोर्टी वन हो जाएगा। बहुत सिंपल है, हमें पता है। तो यहाँ पर ये फोर्टी वन हो जाएगा। फिर हम क्या करते हैं, स्टेप टू फॉलो करते हैं कि कोशेंट और छोटे नंबर की मल्टीप्लाई इसमें से माइनस करते हैं नए डिविडेंड को पाने के लिए। तो आठ छह अड़तालीस होते हैं, तो जब मैं अड़तालीस इसमें से माइनस करूंगा, ओहो यहाँ तो दिक्कत हो गई। क्यों? क्योंकि यहाँ पर नीचे नंबर जो है बड़ा माइनस का हो गया। अगर मैं अड़तालीस इसमें से माइनस करूंगा तो मेरा माइनस का आंसर आएगा और डिविडेंड तो माइनस में हो ही नहीं सकता। भाई किसी चीज़ को माइनस की चीज़ को हम कैसे डिवाइड करेंगे इसमें, यहाँ पर तो दिक्कत आ गई। तो क्या करें, तो ऐसे सवालों में हम क्या करेंगे, हम एक पहाड़ा कम पढ़ेंगे। जी हाँ, ये एक नई चीज़ है, ये आपने सीख ली है, इसीलिए मैंने आपको बधाई दी है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर आठ बार पहाड़ा ना पढ़ के हम सिर्फ सात बार ही इसका पहाड़ा पढ़ेंगे। सात सत्ते उनचास, तो यहाँ पर हम पढ़ेंगे सेवन सेवन जार फोर्टी नाइन। तो जब हम साठ में से फोर्टी नाइन माइनस करेंगे तो ग्यारह बचेगा, वो ग्यारह हम इस एक को देंगे तो ग्यारह और एक साथ में इकट्ठा बन के मिलके क्या बन जाएंगे, एक सौ ग्यारह। तो ऊपर आ जाएगा हमारा एक सौ ग्यारह, ये हमारा नया डिविडेंड है। फिर स्टेप टू फॉलो करेंगे, सात छिंग बयालीस, तो सात छिंग बयालीस इसमें से अब माइनस करेंगे तो अब हमारा ये पॉजिटिव में ही रहेगा।
ये एक नई स्टेप थी, उम्मीद करता हूँ समझ में आई होगी आपको। अब माइनस कर देंगे नए डिविडेंड पाने के लिए, तो यहाँ पर हमारे पास हो जाएगा ग्यारह में से दो जाएगा आपका नौ बचेगा, दस में से चार जाएगा छः बचेगा, सिक्सटी नाइन उनहत्तर, उनहत्तर में पहाड़ा पढ़ो अब सात का, तो सात निम तिरसठ, नौ बार में पढ़ सकता हूँ, तो सात निम तिरसठ, सेवन नाइन ज़ार सिक्सटी थ्री होते हैं, ये मैंने पढ़ दिया। तो अब उनहत्तर में से तिरसठ आप माइनस कर देंगे, आपका छः बचेगा, वो छः जो है हम आगे दे देंगे इस थ्री को, तो ये थ्री जो है सिक्स के साथ मिलके बन जाएगा आपका सिक्सटी थ्री। आप क्या करेंगे, स्टेप टू फॉलो करेंगे, नौ छिंग चौवन, छः निम चौवन, तो फिफ्टी फोर इसमें से हम पहले माइनस करेंगे अपने नए डिविडेंड को पाने के लिए। तो यहाँ पर आप माइनस कर दीजिए, छः तीन नौ, नौ आपका बचेगा, ठीक है। तो नौ में हम फिर सात का पहाड़ा पढ़ेंगे, तो सात एकम सात, सिंपल एज दैट. यहाँ पर हम एक बार पहाड़ा पढ़ेंगे, सेवन वन जा सेवन, तो नौ में से सात जाएगा आपका दो बचेगा, फिर वो दो हम आगे इस दो को दे देंगे, तो ये आपका कितना बन जाएगा, ट्वेंटी टू बन जाएगा, बाईस बन जाएगा। फिर हम क्या करेंगे, स्टेप टू फॉलो करेंगे, छः एकम छः, छः इसमें से हम माइनस करेंगे तो हमारा नया डिविडेंड सोलह बन जाएगा। सोलह में पहाड़ा पढ़ो सात का, सात दूनी चौदह, दो बार पहाड़ा पड़ा जाएगा, तो सात दूनी चौदह, चौदह इसमें से माइनस करेंगे, सोलह में से दो बचेगा, फिर वो दो हम आगे दे देंगे इसको, ये आपका पच्चीस बन जाएगा। तो यहाँ पर ये आपका 25 है। इसमें से फिर हम क्या करेंगे, स्टेप टू रिपीट करते चले जाना है वही चीज़। तो दो छिंग बारह, यहाँ पर हम इसमें से बारह माइनस करेंगे, आपका तेरह बच गया। जी हाँ बच गया, जीरो तो नहीं आया ना, बच गया। तो अब आगे और कोई नंबर भी नहीं बचा, तो यस इसका मतलब ये जो थर्टीन है ये इस सवाल का है रिमाइंडर, मतलब इतनी बार तो ये नंबर पूरा पूरा कट जाएगा और थर्टीन आपका जो है वो इसमें रिमाइंडर आएगा, शेष आएगा। तो अगर ऐसा कोई सवाल है जिसमें कुछ रिमाइंडर बच रहा हो, ये स्टेप्स फॉलो होंगी। अब लेट सपोज इसी सवाल को हमें रिमाइंडर नहीं बचाना, पॉइंट पे लेकर आना है आंसर, तो कैसे करेंगे, पॉइंट वाली डिवाइड भी इससे आप कर सकते हैं। कैसे, हमारे पास कितना बचा, तेरह बचा, ठीक है, क्या कर सकते हैं, तो हम क्या करेंगे, सात का पहाड़ा पढ़ सकते हैं ना, एक बार तो पढ़ सकते हैं, पढ़ेंगे, बट उससे पहले हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ पर एक पॉइंट लगाएंगे, क्योंकि आप बात जा रही है इस लाइन से परे उधर जा रही है, तो पॉइंट लगा के आप पहाड़ा पढ़ेंगे। तेरह में सात का तो एक बार पढ़ा जाएगा, सात एकम सात, ठीक है, सात एकम सात। तो जब हम तेरह में से सात माइनस करेंगे आपके छः बचेंगे, वो छः हम आगे देते हैं, अब आगे कुछ है ही नहीं तो किसको दें, तो हम क्या करेंगे, अपने पास से जीरो कंसीडर करेंगे आगे और छः हम देंगे जीरो को इस तरीके से, तो ये बन जाएगा सिक्सटी। समझ में आई बात, साठ बन जाएगा। तो फिर वही चीज़ हमारे पास नया डिविडेंड क्या है, सिक्सटी है। फिर हम क्या करेंगे, स्टेप टू फॉलो करेंगे, एक की और इसकी मल्टीप्लाई, तो छः कम छः होते हैं, छः इसमें से माइनस करेंगे तो आपका चौवन बचेगा। अब चौवन में सात का पहाड़ा पढ़ो तो सात अट्ठे छप्पन ज़्यादा हो जाएगा, नहीं, हम सात सत्ते उनचास पढ़ेंगे, तो फिर से हम पहाड़ा पढ़ेंगे सात सत्ते उनचास। तो जब इसमें से आप माइनस करेंगे उनचास इस तरीके से, तो आपका कितना बचेगा, आपका ये बचेगा पाँच। तो फिर हम पाँच आगे देते हैं, अब आगे तो कुछ नहीं है तो हम क्या करें, जीरो कंसीडर करेंगे अपने पास से और पाँच हम उसको देंगे, तो इस तरीके से ये बन जाएगा आपका फिफ्टी, तो फिफ्टी अगला आपका बन जाएगा। फिर हम क्या करेंगे, फिर वही सात छिंग बयालीस, इसमें से हम बयालीस माइनस करेंगे और माइनस करके आपका आठ आएगा। फिर आप एक बार और पहाड़ा पढ़ देंगे, आठ में सात का सात एकम सात, इस तरीके से आपने यहाँ पे पढ़ दिया है सात एकम सात, तो आपका फिर एक बचेगा और फिर वो एक आप आगे दे देंगे, जीरो मान के कर सकते हैं। बट मेरा जो मकसद था वो पूरा हो चुका है, क्या, पॉइंट में डिवाइड करवाने का। जी हाँ, पॉइंट के तीन अंकों के बाद डिवाइड कर दो, आप जितने अंक चाहें उतने के बाद तक आप डिवाइड कर सकते हैं। और अगर आपको बिलीव ना हो रहा हो कि ये आंसर गलत ना हो क्या कुछ गड़बड़ ना हो, तो आप फिर से वीडियो को पॉज कर लो, कैलकुलेटर उठा लो और यहाँ पर लिख दो। देखिए यहाँ पर है छः लाख एक हज़ार तीन सौ पच्चीस, ये मैंने लिखा। इसको जब मैं डिवाइड करूंगा 76 से तो यही आंसर आ रहा है सात हज़ार नौ सौ बारह पॉइंट वन सेवन वन। आप देख सकते हैं, चाहे तो आप खुद से भी ट्राई कर लेना। तो तरीका जो मैंने आपको बताया, जो स्टेप्स मैंने आपको बताई, बस वही फॉलो करना है। दो ही स्टेप्स से मैं रिपीट कर देता हूं, फिर पूरी वीडियो को हम समअप कर लेते हैं कि आज हमने क्या ट्रिक सीखी। हमने, आपने और मैंने मिलकर ट्रिक सीखी है। कौन सी ट्रिक के हमें किसी भी बड़े नंबर को हम डिवाइड कर सकते हैं, किसी भी बड़े नंबर से हमें क्या करना है, नीचे वाले नंबर को एक डिजिट को ऐसे ऊपर छोटा बना के लिखना है, फिर हमें छोटे नंबर से पहाड़ा पढ़ना है। एक बार पहाड़ा पढ़ना है, जैसे कि सात सत्ते उनचास पढ़ा, फिर जो भी हमारा नंबर बचेगा वो हम आगे देंगे अगले नंबर को। फिर हम पहाड़ा पढ़ने से पहले क्या करेंगे, बस हम उस नंबर में से इसमें से क्वोशेंट और इस छोटे नंबर की मल्टीप्लाई माइनस करके नया डिविडेंड बनाएंगे, फिर उसमें पहाड़ा पढ़ेंगे। बस यही दो स्टेप्स है, यही रिपीट करते रहेंगे, आगे बढ़ते रहेंगे और आपका आंसर जो है वो आता चला जाएगा। तो इस तरीके से ये ट्रिक है। अब यहाँ पर ये कुछ सवाल आप लोगों के लिए आ रहे हैं, फटाफट से वीडियो पोस्ट करके अभी लगे हाथों इन सवालों की प्रैक्टिस कर डालो, तो आपकी ये ट्रिक पक्की और मजबूत हो जाएगी। फिर आप एग्जाम में भी इसको यूज कर सकेंगे और अपना टाइम बचा सकेंगे और एक्यूरेटली अपना आंसर सही ला सकेंगे बहुत कम टाइम में। यही चीज़ें आपके काम आती हैं, competitive exams में आपका टाइम बचाती हैं और आपको मार्क्स दिलाती हैं। वीडियो कैसी लगी, इस वीडियो को लाइक करके और कमेंट करके इनका आंसर मुझे ज़रूर बताएं। ऐसे ही शॉर्ट ट्रिक्स की वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाता रहूंगा, उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए और अपने सारे ही दोस्तों को ये वाली वीडियो का लिंक शेयर कर दीजिए और उनको भी हैरान कर दीजिए कि देखिए क्या ज़बरदस्त ये डिवाइड करने की ट्रिक है। मैं बहुत जल्द लौटूंगा एक और नई ट्रिक के साथ, जब तक के लिए बने रहें Dear Sir के साथ। जय हिंद।